नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
जगरनाथ महतो के निधन के बाद डुमरी उपचुनाव की तैयारी शुरू। Jharkhand के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के असमय निधन के बाद से अब डुमरी विधानसभा सीट खाली हो गई है। ऐसे में इस विधानसभा सीट पर उपचुनाव होना तय है। इसे लेकर डुमरी विधानसभा सीट पर उपचुनाव कराने की तैयारी भी देखने को मिल रही है। वहीं मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी कार्यालय ने भारत निर्वाचन आयोग से डुमरी विधानसभा सीट पर उपचुनाव कराने का आग्रह किया है। बता दें कि विधानसभा सचिवालय को रिक्त संबंधी चिट्ठी मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी को भेजा गया था, जिसके बाद सीईओ ने डुमरी विधानसभा में उपचुनाव कराने के अनुशंसा भारत निर्वाचन आयोग से कराने की की है। बता दें कि डुमरी विधानसभा से जगरनाथ महतो पहले ऐसे विधायक थे जो अपनी लोकप्रियता और जनता के हर सुख दुख में शामिल रहते थे, जिसके कारण चार बार विधायक चुने गए थे। लेकिन अब शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के निधन से डुमरी विधानसभा सीट खाली है और निर्वाचन नियमावली के अनुसार छह महीने के अंदर उपचुनाव कराने का प्रावधान है। ऐसे में कहा जा रहा है कि 6 अक्टूबर से पहले उपचुनाव करा लिए जाएंगे। वहीं आपको याद होगा, जगरनाथ महतो का निधन 6 अप्रैल 2023 को चेन्नई में इलाज के दौरान हो गया था। मंत्री के निधन से राजनीतिक दलों में शोक की लहर दौड़ पड़ी थी। Jharkhand में एक बार फिर मौसम करवट लेने वाला है। 27 और 29 अप्रैल को एक बार फिर मौसम में बदलाव होगा, जिसकी वजह से राज्य के कई जिलों में तेज हवा के साथ साथ सामान्य बारिश होने की संभावना जताई गई है। इन दिनों आसमान में बादल छाए रहेंगे और तापमान में 3 से 4 डिग्री की गिरावट होगी। बता दें, राजधानी Ranchi में भी लोगों को उमस भरी गर्मी से राहत मिलेगी। मौसम विभाग के द्वारा बताया गया है कि इन दिनों में आसमान में बादल छाए रहेंगे। इसके साथ ही कई जगहों पर वज्रपात भी होने की संभावना है। सामान्य से 2 से 3 डिग्री तापमान में गिरावट होगी और 30 से 40 किलोमीटर की रफ्तार से तेज हवा चलने की संभावना जताई गई है। मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद के अनुसार Jharkhand में उमस भरी गर्मी के बाद एक बार फिर लोगों को राहत मिलेगी और तापमान में थोड़ी गिरावट होगी। Jharkhand के नौवीं से बारहवीं तक के सर्वाधिक विद्यार्थी बीच में ही छोड़ रहे पढ़ाई। Jharkhand के सरकारी स्कूलों के बच्चे बीच में ही पढ़ाई छोड़ रहे हैं। हाई स्कूल और प्लस टू स्कूलों की कक्षाओं में छात्र छात्राओं का ड्रॉप आउट दर सबसे अधिक है। बता दें, गढ़वा में हाई प्लस टू स्कूलों में सबसे ज़्यादा इक्कीस फीसदी छात्र छात्राओं का ड्रॉप आउट है। वहीं गुमला में सोलह प्रतिशत, सिमडेगा साहिबगंज में पंद्रह पंद्रह प्रतिशत, जबकि खूंटी में चौदह प्रतिशत और पश्चिमी सिंहभूम लोहरदगा में तेरह तेरह प्रतिशत छात्र छात्राओं का ड्रॉप आउट है। इसका खुलासा स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग के आंकड़ों से हुआ है। शिक्षा विभाग ने इसे गंभीरता से लिया है और बीच में पढ़ाई छोड़ने के कारणों की जांच का निर्देश दिया। बता दें, जिलों द्वारा प्रखंडवार, संकुलवार और विद्यालयवार इसकी जांच की जाएगी। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने राज्य में primary, upper primary, elementary, secondary और हायर सेकेंडरी का annual average drop out rate जारी किया है। इसमें प्राइमरी स्कूलों, जिसमें पहली से पाँचवीं में ओवरऑल ड्रॉप आउट एक पॉइंट सात प्रतिशत है।
Jharkhand में कोरोना 350 के पार। Jharkhand में पिछले 24 घंटे में 115 नए कोरोना संक्रमित मरीज पाए गए हैं। सबसे ज़्यादा छिहत्तर मरीज जमशेदपुर में मिले हैं। वहीं राजधानी Ranchi में नौ संक्रमित मरीज मिले हैं। बता दें, पिछले 24 घंटे में राज्य भर में 115 नए कोरोना संक्रमित मिले। इन आंकड़ों के साथ ही इस साल Jharkhand में एक दिन में सबसे अधिक कोरोना केस मिलने का रिकॉर्ड बन गया है। इससे पहले 23 अप्रैल को Jharkhand में एक दिन में कोरोना के सबसे अधिक तिरसठ नए केस मिले थे। पिछले 24 घंटे में राज्य भर में हुए छिहत्तर सौ चालीस संदिग्धों के सैंपल टेस्ट में 115 नए कोरोना संक्रमित की पहचान हुई। पूर्वी सिंहभूम में सबसे ज़्यादा छिहत्तर नए केस मिले, जिसमें सबसे ज़्यादा कस्तूरबा विद्यालय की छात्राओं की है। वहीं Ranchi में नौ कोरोना संक्रमित मिले हैं। इस आंकड़े के साथ ही राज्य में कोरोना के एक्टिव केस की संख्या बढ़कर तीन सौ छियासठ हो गई। अन्य जिले जहां पिछले 24 घंटा में संक्रमित मिले हैं, उनमें बोकारो में दो, देवघर में छः, धनबाद में पाँच, गढ़वा में एक, गिरिडीह में तीन, गुमला में दो, हजारीबाग में तीन, लातेहार में छः, सरायकेला खरसावां में दो कोरोना संक्रमित मिले हैं। जरूरतमंदों के लिए एयर एम्बुलेंस की सुविधा कल से। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन Jharkhand के इतिहास में पहली बार 28 अप्रैल को राज्य की जनता के लिए मुख्यमंत्री एयर एम्बुलेंस सेवा का शुभारंभ करेंगे। बता दें कि मुख्यमंत्री सरकार गठन के बाद से ही गंभीर रूप से बीमार राज्यवासियों के प्रति संवेदनशील रहे हैं। यही वजह है कि मुख्यमंत्री के संज्ञान में आते ही ऐसे गंभीर रूप से बीमार लोगों को सरकार ने बेहतर इलाज के लिए दिल्ली, मुंबई या किसी अन्य राज्य में भेजने के लिए एयर एम्बुलेंस की सुविधा प्रदान की है। इसमें आम लोगों के साथ साथ खास लोग भी शामिल रहेंगे। कोरोना संक्रमण काल में मुख्यमंत्री को जानकारी प्राप्त हुई कि Ranchi निवासी सृष्टि सिंह को लीवर के इलाज के लिए दिल्ली भेजना जरूरी है। तत्काल मुख्यमंत्री ने बच्ची को एयर एम्बुलेंस से दिल्ली भेजा। ऐसे ही मुख्यमंत्री के आदेश के बाद एसिड अटैक में घायल चतरा निवासी बच्ची की बेहतर इलाज के लिए भी एयर एम्बुलेंस से 30 अगस्त 2022 को दिल्ली शिफ्ट किया गया। Jharkhand के पाँच जिलों को नर्सिंग कॉलेज की सौगात। केंद्रीय कैबिनेट ने बुधवार को देश में एक नए नर्सिंग कॉलेज को मंजूरी दे दी है। इसमें पाँच Jharkhand के हजारीबाग, कोडरमा, पलामू, dumka व चाईबासा में खुलेंगे। स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने बताया है कि dumka, पलामू एवं हजारीबाग में नर्सिंग कॉलेज के लिए डीपीआर तैयार हो चुका है। इसके लिए जगह भी चिन्हित कर ली गई है। जल्द ही अन्य प्रक्रिया पूरी कर कॉलेज के निर्माण का कार्य शुरू कर दिया जाएगा। सिंह ने बताया है कि कोडरमा एवं चाईबासा में नर्सिंग कॉलेज खोलने के लिए जगह चिन्हित करने की प्रक्रिया जल्द पूरी कर ली जाएगी। राज्य में खुलने वाले सभी पाँचों नर्सिंग कॉलेजों को मेडिकल कॉलेज से संबंधित किया जाएगा। dumka, पलामू एवं हजारीबाग में पहले से ही मेडिकल कॉलेज है, जबकि कोडरमा एवं चाईबासा में भी मेडिकल कॉलेज खोला जाना है। बन्ना गुप्ता ने कहा, दो मिनट में सौंप दूंगा मोबाइल। Jharkhand सरकार के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने महिला के साथ वायरल हो रहे अश्लील वीडियो को विपक्षी नेताओं की साजिश करार दिया है। इसके साथ ही उन्होंने इस मामले में पुलिस जांच कर हर संभव सहयोग का भरोसा दिया। उन्होंने कहा है कि पुलिस के पास मैं बतौर भुक्तभोगी पहुंचा हूं और पुलिस जब चाहेगी अपना मोबाइल जांच के लिए सौंप दूंगा। इस पूरा मामले पर मुखर दिख रहे विधायक सरजू राय को भी उन्होंने लगे हाथ चुनौती दे डाली। उन्होंने कहा है कि मैं अपना मोबाइल दो मिनट में पुलिस को सौंप दूंगा और पुलिस को जहां जांच करानी हो करा ले।
लेकिन सदैव नैतिकता की बात करने वाले सरजू राय यह बताया कि पीड़ित महिला की पहचान उजागर करने के लिए उन्होंने इनकी मकसद क्यों की। बन्ना गुप्ता ने आगे कहा है कि अगर किसी की पहचान उजागर ही करनी है तो बताएं कि उनके साथ रहने वाली और कार्यक्रमों में साथ आने जाने वाली महिला कौन है और वह बच्चा किसका है। लगे हाथ उन्होंने डीएनए जांच कराने की भी मांग कर डाली है। अश्लील वीडियो मामले में बीजेपी ने कहा, नकली लड़की से दिलाया गया बयान। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता से जुड़े अश्लील वीडियो मामले में नया मोड़ आया है। भाजपा नेता विकास सिंह ने दावा किया है कि जिस लड़की का वीडियो बयान जारी मंगलवार को किया गया वह दूसरी लड़की है। विकास ने कहा है कि मैं पूरे प्रमाण के साथ साबित कर सकता हूं कि वीडियो बनाकर अपनी बात रखने वाली लड़की नकली है। उन्होंने कहा, अपने दामन में लगे दाग को छुपाने के लिए मंत्री बन्ना गुप्ता ने चैटिंग वाली लड़की से मिले जुले शक्ल की लड़की को सामने लाकर वीडियो बनवाया। विकास सिंह ने बताया है कि जिस लड़की के 17 अप्रैल को रात्रि एक बजकर छब्बीस मिनट पर अश्लील वीडियो चैटिंग की जा रही थी, उसकी गर्दन में तिल का निशान है। Jharkhand को मिलेंगे 9000 शिक्षक। Jharkhand को मई महीने में शिक्षकों की बम्पर नियुक्ति होने वाली है। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन उन्नीस मई को खेलगांव में एक साथ करीब 9000 शिक्षकों के नियुक्ति पत्र सौंपेंगे। इन शिक्षकों की हाई स्कूल में नियुक्ति होगी। इसके अलावे पीजीटी मॉडल स्कूल और कस्तूरबा स्कूलों के साथ साथ प्लस टू स्कूलों में प्राचार्यों की नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। बता दें, Jharkhand में अगले महीने बड़े पैमाने पर शिक्षकों की नियुक्ति होने जा रही है। मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा, कोशिश कर लीजिए, मेरा बाल भी बांका नहीं होगा। वायरल वीडियो मामले में राज्य के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने बुधवार को प्रेस वार्ता आयोजित किया। इस दौरान उन्होंने कहा, कुछ दिनों से लगातार मुझे बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। एक वीडियो वायरल किया जा रहा है और कहा जा रहा है कि वीडियो तीन मिनट का भी है। ऐसे में मैं कहना चाहता हूं कि आप तीन घंटे का भी वीडियो वायरल कर दीजिए, जितनी कोशिश कर सकते हैं कर लीजिए, लेकिन मेरा कोई बाल भी बांका नहीं कर सकता। साथ ही उन्होंने कहा है कि जितनी भी कोशिश कर लो, एक न एक दिन सब कुछ बेनकाब होगा।